जब भी कोई बड़ा cake का ऑर्डर मिलता है ना तो भैया खुशी तो बहुत होती है कि हाँ आज मुझे इतना बड़ा cake बना, लेकिन डर भी उतना ही होता है कि भैया सही सलामत वो cake बन के Customer तक मिलना पहुंचना भी चाहिए। तो ये पाँच के जी का cake मैं बना रही हूँ, बहुत दिनों बाद पाँच के जी का कोई बड़ा ऑर्डर मुझे मिला है। और ये एक है जिम के ट्रेनर जिनकी पाँचवीं एनिवर्सरी है, पाँचवा साल है उनके जिम का, तो उन्हें चाहिए और उन्हें चाहिए sugar free, sugar free cake चाहिए। तो मैंने जो प्रीमिक्स लिया है वो शुगर फ्री वनीला प्रीमिक्स लिया है, उसमें बिना मीठा वाला जो हमारा होता है कोकोआ पाउडर वो वाला मैंने ऐड किया है। और इसमें पाँच कप प्रीमिक्स और एक कप मैंने कोकोआ पाउडर लिया है। ये तीन के जी का बेस मैं बना रही हूँ। तो नीचे वाला बेस बना रही हूँ मैं तीन किलो का, उसके ऊपर वाला बना रही हूँ दो किलो का और उसके ऊपर बना रही हूँ एक किलो का। तो इतना डर लग रहा था कि इतना भारी cake का बोर्ड मैं कहाँ से लेके आऊँगी। सबसे पहले तो यही वाला चिंता एकदम समा गया था मुझे। फिर क्या करती, फिर मेरे घर के पास एक है कारपेंटर, तो उनके पास गई। वहाँ जाके सबसे पहले मैं बेस का इंतज़ाम किया। और ये मेरा cake का ऑर्डर पता है कब कंप्लीट मतलब कंफर्म हुआ, बात तो बहुत दिन पहले से कर रहे थे। और मैंने जब उनको बोला था पैंतालीस सौ रुपये, तो वो पहले मना कर दिया कि नहीं पैंतालीस सौ रुपये मैं नहीं दूंगा, मैं इस पर बयालीस नहीं, फिर पैंतालीस सौ रुपये मैं फिर बयालीस सौ पे आ गई थी कि चलो भाई <laughs> हमारा ऑर्डर छूटना नहीं चाहिए। तो वो बोलते हैं चार हज़ार, तो फिर ये मामला शांत हो गया वहीं पे। फिर कुछ दिन बाद वापस उन्होंने फ़ोन किया कि नहीं मैं चार हज़ार में प्लीज़ डन करिए, तो फिर मैंने लास्ट में ये चार हज़ार में डन कर दिया था। और तो ये जो cake बोर्ड देख रहे हैं ना भाई, मतलब क्या ही बोला जाए कि ये कौन सा cake बोर्ड है, क्या है। मैं इसको कारपेंटर से जाके कटवा के लेके आई थी कि भैया हमें इतने इतने केजी का cake बनाना है और हमें ऐसा cake बोर्ड चाहिए। तो भैया जी बेचारे बहुत अच्छे थे, जाके बढ़िया से हमको सामने मेरे कट करके फिर हमको दे दिए। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा ऑयल, ज़्यादा नहीं डालूंगी, तेल थोड़ा ही डालूंगी, क्योंकि इसमें अगर नहीं भी डाले ना प्रीमिक्स में तो भी चलता है। और ये जो प्रीमिक्स है ये मैं लेके आई थी प्रतिमा जी से ही, उनके पास शुगर फ्री प्रीमिक्स था तो मैंने उन्हीं से ले लिया। और फिर मैं अच्छे से जो cake का टिन है ना वो जानते हैं कितने इंच का है, वो है बारह इंच का। तो मैंने अच्छे से बारह इंच वाले cake मोल्ड में ये पूरा का पूरा जो हम बनाए हैं बैटर वो डाल दिए। अब इसको ले जाके बेक करना है। तो भैया हमारा जो तवा है ना वो इतना ही, उससे छोटा ही है, तो फिर हम रखें कहाँ इसको बेक होने के बाद। सबको पता है कि भाई हम जो हमारा जितना cake का बेस होता है हम कभी भी नहीं डालते हैं मतलब ओटीजी में। बहुत जब बड़ा ऑर्डर होता है तभी हमारा cake ओटीजी में बेक होता है। तो आज फिर से हम ओटीजी में ही बेक करेंगे, लेकिन इतना सुंदर बेक हुआ है ना, एक लाइन नहीं, एक क्रैक नहीं, एकदम से सुंदर खूबसूरत, जैसे मतलब बिना चांद में दाग वाला जो रहता है ना वैसा वाला हुआ था। बढ़िया से टैप किया और अब लेके जा रही हूँ ओटीजी में। तो 180 डिग्री पर इसको मैंने प्री हीट किया है दो मिनट और फिर रख दिया अपना cake का टिन। ये देखिए पूरे मतलब ना ओटीजी में देखिए एकदम जगह नहीं बचा है, थोड़ा थोड़ा साइड में जगह बचा है और पूरा का पूरा मतलब कवर हुआ। ये मेरा ओटीजी पैंतीस लीटर का है। फिर मैं ले ली चार, वापस से दो किलो का बना रही हूँ ना, तो उसमें तीन कप मैंने प्रीमिक्स ले लिया, साढ़े तीन कप, और उसमें आधा कप हमने ले लिया कोकोआ पाउडर। डाल के बढ़िया से मिक्स कर दिया, फिर से उसको तैयार कर लिया बैटर।
अब इसको जो कुछ कौन से केक टिन वाले में डाल रहे हैं, इसमें मैं डाल रही हूँ दस इंच वाले में, क्योंकि मेरे पास नौ इंच का केक टिन नहीं है, मुझे नौ इंच वाले में ही बनाना था पर था नहीं। तो फिर मैं क्या की, इसको पहले दस इंच वाले में बेक करके और साइड में थोड़ा थोड़ा कट कर ली थी ताकि थोड़ा सा साइज़ में छोटा हो जाए, नहीं तो थोड़ा ज़्यादा मतलब बहुत एकदम वो हो जाता है। ऐसे नहीं होता है कि बड़े के ऊपर अगर दूसरा रख रहे हैं तो थोड़ा सा जगह होना चाहिए, तो वैसा जगह ही नहीं बचता, तो फिर क्या करते हैं ना। तो फिर अच्छे से निकाल लिए, ठंडा हो गया, दूसरा वाला बैच भी रख दिया। अब आ रहा है गनाश की बारी, तो गनाश कितना बनाना है भैया, पाँच किलो का केक है। तो फिर मैंने पहले से ही मेरे उस जो देख रहे हैं हमारा गनाश का पिटारा है, उसमें पहले से कम से कम दो पट्टी का गनाश हमारे पास पड़ा हुआ है। और वापस से मैंने पूरा 500 ग्राम का एक पैकेट मतलब पट्टी पैकेट जो है ना वो पूरा का पूरा लिया। तो ये हमारा मतलब डेढ़ किलो के आसपास सिर्फ मेरा गनाश ही हो गया था, ऐसा मुझे लग रहा था। वैसे गनाश थोड़ा बच भी गया था, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा था कि डेढ़ के जी नहीं, पाँच सौ ग्राम और दो सात सौ ग्राम, सॉरी सात सौ ग्राम का दिमाग एकदम मतलब क्या बोलूँ कि क्या हो गया मुझे, जानते हैं क्यों? क्योंकि मेरे घर में आए हुए मेहमान ऑलरेडी पंद्रह दिन से तीन तीन लोग अभी वो हैं और हमारी घर से और आ गए हैं, कितने लोग आए हैं, पाँच छः लोग और आ गए हैं। तो मेरा दिमाग ना ऐसा चौंधियाया है कि मुझे समझ में, अपनी बेटी को बोलती है बेटा प्लीज़ तो क्रीम बीट कर दो, और ये ऑर्डर मुझे लग रहा था कि मैं क- मतलब कैंसिल ही कर दूँ। फिर मैं सोची कि नहीं भैया बहुत दिन बाद इतना बड़ा ऑर्डर आया तो कैसे भी करके, और इतना तो छोड़िए, ये ऑर्डर के साथ साथ आज हमारी बेटी का बर्थडे भी है सत्ताईस दिसंबर को, तो मुझे उसका भी केक बनाना है। तो उसका केक तो मैंने बहुत ही ज़्यादा सुंदर बना के मतलब रखा है, वो भी वीडियो मैं कल अपलोड करूँगी, फिलहाल ये वाली वीडियो आज अपलोड कर रही हूँ। तो ऐसी घाई थी, मतलब मैं तैयार होने तक का मेरे पास ऐसा लग रहा है कि टाइम नहीं है, मैं खुद को शीशे में नहीं देख पा रही हूँ कि मैं लग कैसी रही हूँ, मतलब मेरा हाल ये हो गया है। क्योंकि कंटिन्यू फिर खाना बनाना, फिर घर के काम, बच्चे, फिर उसमें मेरा बंदरू का तबीयत भी थोड़ा ठीक नहीं था, उसको भी हॉस्पिटल एक दिन पहले ही लेके गई थी, एक्सरे ब्लड टेस्ट ये वो सब करा के लेके आई थी, ये वो तो रहता ही है हमारा। तो समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा है कि करना क्या है, लेकिन करना तो पड़ेगा ही। तो फिर मैंने ले लिया थ्रेड, थोड़ा ठंडा हो गया उसके बाद, और फिर ना थोड़ा-सा डर भी लगता है जब भी आप कोई बड़ा केक बनाएंगे। दूसरा वाला बैच भी हमारा रेडी हो गया, मैंने तीसरा बैच भी रख दिया है बेक होने के लिए, तो तीसरा वाला मैंने गैस पे ही रखा है। तो जब भी कुछ बड़ा केक बनाती हूँ ना तो मैं कभी भी नाइफ़ से पूरा नहीं कट करती, क्योंकि अगर बराबर नहीं हुआ तो फिर वो लेयर मज़ा नहीं आएगा। तो इसके लिए भैया थ्रेड से वह उधर देखिए सामने में मेहमान हमारे नीचे सोए हुए हैं। मतलब क्या बोला जाए भाई, कैसा हाल है। कोई पूछे ना अगर हाल कैसा है जनाब का, तो मैं जवाब नहीं दे पाऊँगी भाई कि कैसा हाल है अभी हमारा। तो वापस से दूसरा वाला लेयर भी कट कर लिया, फिर ये न, वो भी निकाल दिया, और फिर तीसरी वाली लेयर भी हो गई। अब मैंने क्या किया, लिया शुगर सिरप। शुगर सिरप में शुगर बिल्कुल भी नहीं चाहिए क्योंकि ये शुगर फ्री केक बन रहा है। तो मैंने लिया है नॉर्मल वाटर, और फिर उसको बढ़िया से सादा पानी से करना है सो, क्योंकि उन्हें बिल्कुल भी मीठा नहीं चाहिए और चीनी नहीं चाहिए। भाई चॉकलेट में तो थोड़े मीठा है, मैंने उनको पहले से बता दिया है। और बाकी चीज़ें सारी हमारा प्रीमिक्स शुगर फ्री है, हमारा जो पानी है वो भी सादा है।
हाँ, पर उनको मतलब जितना चीनी कम हो सके उतना चीनी कम चाहिए था। तो फिर मैंने फाइनली उनको, और वो उनको बहुत बढ़िया लगा Cake, और मैं पूरा दिखाऊंगी वीडियो, और मैं उसका जो ब्लॉग है ना वो भी मैंने बनाया हुआ है, वो भी एडिट करना बाकी, पता नहीं मतलब इस इसी पर मैं काम करते करते इतनी इतनी हो जा रही हूँ ना कि वो उस वाले पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। दूसरे चैनल पर भी मुझे ब्लॉग डालना है, कब मैं वीडियो एडिट करूँ, कब मैं डालूँ, कब मैं खाना बनाऊँ, कब मैं घर का काम करूँ, कब मैं ये सब करूँ। अभी कई लोग इसमें कमेंट वाले में ये भी होंगे कि तू काम छोड़ क्यों नहीं देती, ये काम क्यों कर रही है अगर तुझसे नहीं हो रहा तो। मुझे पता है आएंगे कमेंट, बट कोई बात नहीं, मैं अपने दिल का हाल बस आप लोग के साथ बयां कर ले रही हूँ और कुछ नहीं है। फिर मैंने डाल दिया गनाश, गनाश डाल के अच्छे से फैला दिया है और उसके बाद हम रख देंगे दूसरी वाली लेयर। हाँ, इसके बाद दूसरी वाली लेयर रख दी, ये देखिए। और दूसरी वाली लेयर तो ऐसा भैया चोखा चटनी जब बन गया था ना, क्या बताऊँ। ये देखिए कैसे टूट गया है, पर अब टूट गया तो संभालना भी तो हम ही लोग को पड़ेगा ना, हम ही लोग को मतलब मुझे ही करना पड़ेगा। तो फिर मैंने अच्छे से एकदम बढ़िया से उसको लगा दिया, फिर वापस से शुगर सिरप से सोक कर दिया। फिर शुगर सिरप से सोक करने के बाद, शुगर सिरप नहीं भैया, सादा पानी, सादा पानी से सोक किया। फिर उसके बाद लगाएंगे क्रीम, क्रीम लगा के फिर से बढ़िया से फैला दीजिए। और मुझे ये फैलाने के लिए अपनी जो घर वाली नाइफ़ है वो ज़्यादा बढ़िया लग रही थी, तो मैं उसी से फैला रही थी, क्योंकि बड़ा वाला जो नाइफ़ है ना उसको हैंडल करना बड़ा थोड़ा मुश्किल है। और थोड़ा मुश्किल नहीं, मेरा वाला जो है ना वो बराबर नहीं है, मतलब बराबर मतलब बराबर नहीं है, थोड़ा लगता है कि बेंड टाइप का है मतलब वो। फिर तीसरे दूसरा पे वापस से गनाश डाल दिया, फिर तीसरा वाला लेयर रख दिया, फिर वापस से उसको शुगर सिरप से सोक किया। और फिर उसके बाद ले लिया क्रीम, और क्रीम लेके थोड़ा थोड़ा हमें क्या करना है, चारों तरफ से लगाना है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा करके चारों तरफ से हमको लगाना है ताकि बढ़िया से। इसके ऊपर हम लोग लगाएंगे नियॉन कलर का क्रीम, नॉर्मल क्रीम नहीं है, वाइट नहीं है, और एक है ना ब्लैक है, बट ब्लैक में भी जिम में कैसा कलर रहता है, जिम में नियॉन कलर और ब्लैक ग्रे डार्क ऐसा कुछ एक मिक्सअप नहीं रहता है, वो जो निशान उशान बना के रखते हैं लोग जिम में। अब मैं तो जिम गई नहीं हूँ, सिर्फ दूर से देखा है, टीवी पे देखा है, यूट्यूब पे देखा, जिम के अंदर अभी तक मैं पैर नहीं रखी हूँ। <laughs> लेकिन ये जिम का Cake बनाने के बाद ऐसा लग रहा है कि मैं भी जिम ज्वाइन कर ही लूँ क्या। फिर सोचती नहीं भैया दिन भर का इतना काम है, हो जाएगा वो जिम वाला काम घर पे ही पूरा। तो वापस इसको क्रम कोट कर ली, ये देखिए बढ़िया से। अब लेंगे स्क्रैपर, और स्क्रैपर से पहले करेंगे एकदम बढ़िया से क्लीन। और जितना गैप था ना वो सारा गैप में पहले क्रीम एकदम भर जाना चाहिए बढ़िया से। और इतना बड़ा था टर्न टेबल मेरा, बहुत छोटा पड़ गया था, तो मुझे लग रहा था ना कि कहीं फिसल के ना भैया नीचे ना गिरे, इतना डर लग रहा था। मैं एकदम धीरे धीरे ही बना रही थी ताकि हमारा सही सलामत Cake है वो हो जाए, मतलब कैसे। और फ्रिज के अंदर आएगा कि नहीं ये भी मुझे बड़ा डर था। तो जानते क्या कि जो साइड में दरवाजे पे जो लगा रहता है ना अपना वो वो सब निकाल दी, तब जाके ये हमारा अड्डा था फ्रिज के अंदर। ये भी एक तो बहुत मतलब क्या बोलूँ चैलेंज था। ये हो गया अच्छे से क्लीन किए अच्छे से क्लीन इसलिए करी हूँ ना ताकि जब नियॉन कलर वाला क्रीम लगाऊँ ना तो एकदम बढ़िया से होना चाहिए। फिर ये रख दिया, दूसरा वाला निकाल दिया। अब इसको भी बढ़िया से कट पिट करना है, क्रीम लगाना है, सब कुछ करना है, ठीक है। तो चलिए अभी क्रीम लगाने की बारी, इसको मैंने फटाफट से स्पीड बढ़ाई, कट कर लिया, उसको आइसिंग भी कर दी, क्योंकि सारा आइसिंग दिखाऊँगी तो आप लोग भाग जाएंगे। तो वापस ये नियॉन कलर बनाने के लिए मैंने क्या लिया, पहले सबसे पहले मैंने येलो कलर ढेर सारा डाला और उसके बाद ढेर सारा मतलब 20 से 25 ड्रॉप, और उसके बाद सिर्फ 2 से 3 ड्रॉप डाला है ग्रीन वाला कलर, और आपका बढ़िया सा नियॉन कलर रेडी हो जाएगा, ठीक है। और फिर उसको क्या किया, अपने cake के ऊपर कवर कर दिया और फिर ऊपर नीचे सब बढ़िया से कवर करना है भाई, मतलब सुंदर दिखना चाहिए इसके लिए। तो ये देखिए मैंने कर लिया इसको कवर, और इसको क्लीन करने में भी बहुत डर लग रहा था, डर नहीं लग रहा था मतलब ये रहता है ना कि हमें एकदम सुंदर देना है भाई एकदम, क्योंकि बहुत विश्वास से कोई ऑर्डर दे रहा है तो हमें उसे एकदम बढ़िया से बढ़िया बना के देना है। तो ऐसा वाला ही थोड़ा सा एक डर अंदर सता रहा था, पर फाइनली लुक देख के आप ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। मतलब सांसें रुक गई थी मेरी तो, भैया अच्छा बनेगा कि नहीं बनेगा, पर बन गया, बहुत बढ़िया बना। मतलब मैं अपनी तारीफ़ नहीं करूँगी, आप लोगों को देख के करना पड़ेगा। अब वीडियो पसंद आएगी तो नियॉन कलर का ढेर सारा अगर हार्ट होगा हमारे इमोजी वाले पार्ट में दे दीजिएगा, नहीं तो नहीं तो फिर दे दीजिएगा, चल जाएगा मुझे वो भी, ठीक। फिर बढ़िया से इसको क्लीन कर, क्लीन भी मैं नाइफ़ से ही कर रही हूँ, क्योंकि जो दूसरा वाला मेरा बड़ा वाला पैलेट नाइफ़ है उससे क्लीन करना मतलब हो नहीं रहा था अच्छे से, तो मैं सब कुछ अपना इसी नाइफ़ से कर रही थी। फिर वापस से स्क्रैप कर रही थी, फिर वापस से क्लीन कर रही थी, क्योंकि एक बराबर क्लीन होना ही चाहिए। अगर एक बराबर क्लीन नहीं हुआ तो फिर मज़ा नहीं देगा, अच्छा नहीं लगेगा इसके लिए। तो ये मैंने कर लिया एक बराबर क्लीन, ये देखिए मतलब उसको कई बार करना पड़ा, 2 बार 3 बार 4 बार, तब जाके, क्योंकि बड़ा cake है तो थोड़ा सा रहता है, हैवी भी था ना। फिर मैंने ये ले लिया अपना डबल जो होता है पेपर डबल, वो उसे अच्छे से कर रही हूँ कट। कट मैंने अंदर डाल डाल के फिर कट कर रही हूँ, और ढेर सारा डाली थी, कम से कम 8 से 10 डाली थी, ताकि एकदम बढ़िया से जो दूसरा वाला लेयर मैं रखूँ ना तो उसको सह पाए, क्योंकि 2 केजी ऊपर भी है इसके लिए। और पहले सबको मैंने सेट कर लिया, कम से कम एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा मैंने सेट कर लिया है। और ये बनाना पता मैंने कितने बजे स्टार्ट किया था, ये मैंने 1 से 1:30 बजे के आसपास मैंने बनाना स्टार्ट किया था, और शाम के 7 बज गए थे मुझे ये देते देते बनाते बनाते। फिर वापस से दूसरा वाला को हमें बनाना था डार्क ग्रे और ब्लैक का थोड़ा मिक्सअप, तो मैंने इसमें पॉपुलोन का ब्लैक कलर ऐड किया है। कसम से यार, मतलब मेरे पास इतने दिनों से था, मैंने कभी उसको यूज़ नहीं किया, क्योंकि 1-2 कलर मैंने यूज़ किया तो मुझे अच्छा नहीं लगा था। ये पॉपुलोन वाले ने मुझे भेजा था प्रमोशन के लिए, पर मैंने किया नहीं था क्योंकि मुझे ना वो पसंद ही नहीं आया था। पर ब्लैक कलर भैया माइंड ब्लोइंग है, मतलब माइंड ही ब्लोइंग है, क्या बोलूँ। तो thank you पॉपुलोन, मतलब मैंने आपको अभी तक तो नहीं यूज़ किया, बट आज मैं यूज़ करके और मैं बड़ी खुश हो रही थी कि और तो नहीं, बट ब्लैक कलर मुझे आपका बहुत ही अच्छा लगा। तो वापस से मैंने इसको क्लीन कर लिया, और ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है यार, मैंने पहले बताया कि आया था पर मैंने किया नहीं था। तो फिर से वापस इसको क्लीन करना है तो बढ़िया से करेंगे क्लीन एकदम धड़ा।
तो ये धड़ाधड़ क्लीन होने के बाद हम आ जाएँगे वापस से जो बड़ा वाला जो हमने बनाया था उसके पास, क्योंकि ये उठा के हमें उसके ऊपर भी शिफ्ट करना था। ये सबसे बड़ा भारी वाला काम भैया यही था हमारे लिए। तो यहाँ दोनों तरफ से लगा दिया गया है स्पैचुला बड़े-बड़े। अब ये लगा तो दिया, रख तो दिया, अब इसे निकालना भैया खाने का काम बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि दो के जी का हैवी Cake है और फिर उसको अच्छे से निकालना भी है, नहीं तो फिर पूरे Cake का लुक ख़राब हो जाएगा। और इसके ऊपर भी आएगा नियॉन कलर वाला ही जो Cake था ना वो। अब मैं बड़े धीरे धीरे से इसको निकाली, बड़े आराम से, ये हो गया शिफ्ट एकदम बढ़िया से। अब आ गया फाइनल। कभी कभी क्या होता है ना, यदि देखिए निकाल रही हूँ ना तो वो नीचे से बेस भी आ रहा है, ठीक है। तो बड़े ध्यान से ये काम करना होता है। अगर एक बार बेस बाहर निकल गया, मैं उसको बोल रही थी रहने दो रहने दो, जब इसके ऊपर रिबन लगाएंगे तो छुप जाएगा, क्योंकि इसके ऊपर लगाना था हमें ब्लैक डॉट डॉट का रिबन। अब वो मुझे कहीं नहीं मिला, मैं बाज़ार में कम से कम डेढ़ से दो घंटा घूमी हूँ भैया, मिल ही नहीं रहा था। मतलब जिस दुकान पे जाऊँ नहीं, या तो ब्लैक है तो नियॉन है, ब्लैक के ऊपर नियॉन का डॉट कहीं नहीं मिला था। मैं हार पाँच के क्या करूँ, फिर लेके आ गई मैं ब्लैक कलर का रिबन। मैं बोली उस पर ना खुद से ही डॉट डॉट मार के उसको कैसे भी करके तो मैं रेडी करूँ कर ही दूँगी। तो लेके आई मैं ब्लैक कलर का रिबन, वही लगा दी ऊपर से नीचे सब पे, तीनों पे, और मतलब अच्छे से हो गया था, दिखने में इतना पता नहीं चल रहा था। फिर मैंने क्या किया, छोटा छोटा डॉट दिया जहाँ लग रहा था कि गैप है, दिख रहा है, वहाँ पे छोटा छोटा डॉट किया। फिर लिया अपना ब्रश, ब्रश से ही हमने क्या किया पूरा वो क्या बोलते हैं वाइट कलर का आ, कलर अपना फूड कलर, उससे बोलते बोलते भूल जा रही हूँ मुझे बोलना क्या है, उससे अच्छे से डॉट कर दिया। अब आती है इसकी, इसके जो अपने बना के रखे थे ना ग्लॉसी प्रिंट निकाल के, अब आती है उसकी बारी, ठीक है। तो मैंने दिशा को बोला कि दिशा तुम डॉट डॉट करो, मैं क्या करती हूँ सारे जो डंबल वम्बल हमने फॉन्डेंट से बना के रखे हैं वो सब दिखाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं था। जब मैं बना रही थी तो बिल्कुल भी टाइम नहीं था, क्योंकि एक तरफ वो बना रही हूँ, एक तरफ इधर कर रही हूँ, मतलब ऐसे ही घाया घाई। उस समय मेरी बेटी का Cake भी बन रहा था, फिर घर की साफ़ सफाई भी चल रही थी। मतलब भैया क्या बोलूँ कि क्या हाल था कल का, और आज का भी वैसा ही होने वाला है, क्योंकि आज भी मुझे Cake बना के देना है मम्मी, वो भी मुझे देखना है, क्योंकि मेहमान घर पे है तो मैं पहले मना ही करने वाली थी। देखती हूँ मैं वो कर पाऊँगी कि नहीं, मुझे नहीं पता। मैंने अपनी बेटी को बोल के रखा है कि बेटा मैं Cake तो रेडी कर दूँगी, बट तुम ना उसके जितने भी फॉन्डेंट के काम है ना वो सारे तुम कर देना। तो आज सारा काम जेनी ही करने वाली है, मैं वो बिल्कुल भी नहीं करूँगी क्योंकि टाइम नहीं है, खाना बनाना है, मेहमान है। हाँ बस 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 अभी से ज़्यादा हालत ख़राब हो जाएगी मेरी। तो ये हो गया, वापस से मैंने जो कट करके रखा था ग्लॉसी प्रिंट का पेपर वो अब लगा दिया चारों तरफ, जहाँ जहाँ उन्होंने जैसी फ़ोटो भेजी थी वैसी, ठीक है। और ये उनके जिम का नाम है शेप अप, जहाँ पर वो शुगर फ्री Cake सबको देने वा देने वाले हैं। और वापस से जो डंबल वम्बल था वो सब हमने सेट कर दिया है अच्छे से, ये देखिए, ठीक है। उसमें रस्सी था, डंबल थे ढेर सारे, और वो जो उनका पीने का प्रोटीन। तो फाइनल लुक आपने देख लिया, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा वीडियो के <laughs> कमेंट बॉक्स में प्लीज़। और अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। कल की मेरी बेटी के बर्थडे वाला वीडियो देखना होगा तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए कल मिलते हैं।